indigo, काफी सारी कंपनियों ने अपने नतीजे घोषित किए। एक एक करके जान लेते हैं। सौमित हमारे साथ जुड़ चुके हैं नतीजों का पूरा एनालिसिस लेकर। सौमित, गुड मॉर्निंग, बताइए कौन कौन से नंबर्स आए हैं और कैसे रहे?
तो पहले तो अगर हम देखें तो BPCL के नंबर्स स्टैंडर्ड बेसिस पे ऑपरेशनली एनालिस्ट एस्टिमेट से काफ़ी अच्छे थे। इनफैक्ट अपने पीयर्स से भी अच्छा परफॉर्मेंस किया है कंपनी ने और इसके पीछे का कारण था कि जो इन्वेंट्री गेन्स आए हैं वो हायर देन एक्सपेक्टेड थे। अगर आप सिंगापुर ग्रॉस रिफाइनिंग अगर ग्रॉस रिफाइनिंग मार्जिन भी अगर आप देखते हैं कंपनी के तो भी वो, वो भी करीब फिफ्टी नाइन परसेंट से जंप किए हैं, करीब फिफ्टीन पॉइंट फोर डॉलर प्रति बैरल पे है। कंपनी की दो रिफाइनरीज हैं, मुंबई और कोची, और दोनों ही रिफाइनरीज की अगर आप मार्जिन को देखते हैं तो वो ऑल टाइम हाई पे थे। स्ट्रॉन्गर रिफाइनिंग मार्जिन्स के कारण जो मार्केटिंग बिजनेस में वीकनेस था वो थोड़ा बहुत ऑफसेट हो गया है। बट अगर आप देखते हैं तो नेट प्रॉफिट जो साइड है उसमें थोड़ा सा डिक्लाइन देखने को मिला है क्योंकि अदर इनकम कम था और टैक्स रेट फोर्थ क्वार्टर में कंपेयर टू लास्ट क्वार्टर काफ़ी हाई था। अब अपोलो हॉस्पिटल्स की अगर हम बात करते हैं तो थोड़ा मिक्स सेट ऑफ नंबर्स था। रेवेन्यूज़ में बीट आए बट एबिटा और नेट प्रॉफिट थोड़ा कम आया है। एबिटा बिलो एस्टिमेट्स इसलिए है क्योंकि जो डिप देखने को मिला है ऑक्यूपेंसी लेवल्स पे वो हायर देन एक्सपेक्टेड है। करीब फिफ्टी सेवन परसेंट का ऑक्यूपेंसी था थर्ड क्वार्टर में, ये नंबर करीब सिक्सटी थ्री परसेंट के आसपास था। उसी के साथ अगर हम देखते हैं तो जो कंपनी का ऑनलाइन बिजनेस है अपोलो ट्वेंटी फोर सेवन, उसमें जो स्पेंड्स थे और कॉस्ट थे वो भी काफ़ी हाई होने के कारण एबिटा मिस आया है। नेट प्रॉफिट की अगर हम बात करें तो टैक्स रेट फिफ्टी एट पॉइंट एट परसेंट था फोर्थ क्वार्टर में और ये हायर टैक्स रेट होने के कारण ही हमें नेट प्रॉफिट में एक बड़ा सा डिक्लाइन देखने को मिला है। आखिर में अगर हम indigo के रिजल्ट्स की अगर बात करें तो एक वीक सेट ऑफ नंबर्स थे, मिस था सभी फ्रंट्स पे। आप रेवेन्यू बात कीजिए, एबिटा नेट कंपनी ने वापस से एक नेट लॉस रिपोर्ट किया। इनफैक्ट अगर आप देखते हैं तो नौ पिछले नौ क्वार्टर में आठ क्वार्टर्स में कंपनी ने नेट लॉस रिपोर्ट किया है और कोविड से लेकर अब तक करीब तेरह हज़ार करोड़ रुपए के नेट लॉस कंपनी ने रिपोर्ट किया। अब ये वीक रिजल्ट्स के पीछे तीन कारण थे, एक तो कोविड का इम्पैक्ट था, दूसरा फ्यूल कॉस्ट हायर था और तीसरा कारण ये था कि जो कंपनी के जो फॉरेक्स लॉसेस थे इस क्वार्टर में काफ़ी हाई थे। करीब छः सौ बारह करोड़ रुपए के फॉरेक्स लॉस कंपनी ने फोर्थ क्वार्टर एफ वाई ट्वेंटी में रिपोर्ट किया। और कॉस्ट अगर आप देखते हैं तो अदर एक्सपेंसेस और एम्प्लॉय कॉस्ट भी बारह परसेंट से और छः परसेंट से हायर थे और क्यू ऑन क्यू बेसिस। उसी के साथ अगर आप देखते हैं तो कंपनी ने जो गाइडेंस दिया है वो भी थोड़ा सा म्यूटेड है। वो ये कह रहे हैं कि जो यील्ड्स है या जो टिकट फेयर्स है वो तो बढ़ रहे हैं अप्रैल और मई महीने में, बट हायर टिकट प्राइसेस की वजह से पैसेंजर लोड फैक्टर पे इसका एक नेगेटिव इंपैक्ट देखने को मिल रहा है और फ्यूल कॉस्ट और रूपी भी हाई होने के कारण प्रॉफिटेबिलिटी पे भी इसका एक इम्पैक्ट देखने को मिल रहा है आगे चलते भी।
ऑल राइट, तो ये कुछ नतीजे आ, हमने आपको बताया भी, काफ़ी ढेर सारे नंबर्स आए हैं, आ, इस पर आज हमारी नज़र रहेगी। बहुत बहुत शुक्रिया सौमित ये सारी जानकारी देने का। तो indigo, अपोलो हॉस्पिटल और BPCL के नंबर्स आए, यहाँ पर तो हमारा फोकस रहेगा ही, लेकिन इसी के साथ ही साथ और भी काफ़ी ढेर सारे नंबर्स आए हैं कल बाजार बंद होने के दौरान कैश सेगमेंट से, एफएनओ से, एक बार वो भी देख लेते हैं। और शरद हमारे साथ जुड़ चुके हैं और ज़्यादा डिटेल्स लेकर। शरद बताइए और कौन कौन से नतीजे आए और कैसे रहे?
गुड मॉर्निंग पूजा। तो सबसे पहले Coal India के बारे में भी मैं बता देता हूँ कि जो नंबर्स आए हैं ओवरऑल स्ट्रॉन्ग नंबर्स देखने को मिले हैं। आप आय ले लीजिए, कामकाजी मुनाफा ले लीजिए, इन सारे आंकड़े जो आए हैं एनालिस्ट एस्टिमेट से बेटर आए हैं। हालांकि मार्जिन्स थोड़े सपाट रहे हैं सत्ताईस परसेंट, लेकिन वो भी इनलाइन आया है। अब बात करते हैं पैट की, तो वो जो है वो भी एस्टिमेट से बेटर आया। तीन इंपॉर्टेंट रीजंस हैं Coal India के अच्छे नतीजे के लिए। सबसे पहला है वॉल्यूम्स बढ़े हैं, रियलाइजेशंस में बढ़ोतरी हुई है और एक डिमांड जो है आपका पावर सेक्टर से और इंडस्ट्री से वो भी जो है ग्रोथ देखने में मिली है। याद रखिए पिछले साल का बेस भी कम था, तो अब जो है इंडस्ट्रियल वर्क और आपका जो जैसे अनलॉक थीम पूरी तरह कंप्लीट हो चुका है, तो उस बेसिस पे जो है कोल की डिमांड में स्ट्रेंथ देखने मिला है। ये तो आपके निफ्टी के अर्निंग्स हुए, लेकिन कुछ और भी बहुत सारे इंपॉर्टेंट अर्निंग्स थे जो हम ट्रैक कर रहे थे आपके कैश मार्केट में और कुछ एफ एन ओ मार्केट में। यहाँ पे आप देख सकते हैं बाटा सबसे पहले लूँगा, स्ट्रॉन्ग सेट ऑफ नंबर्स देखने मिले हैं। आय में भी लगभग तेरह परसेंट का उछाल देखने मिला है और ग्रॉस मार्जिन की जो एक्सपेंशन हुई है उसके कारण जो कामकाजी मुनाफा है उसमें भी तेज़ी देखने मिली है। पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन जो लार्जली एक स्टेबल स्टॉक रहता है और इनके आंकड़े भी लगभग इनलाइन सेट ऑफ नंबर्स देखने मिले हैं और एक टाइप से फ्लैटिश ग्रोथ हम लोग कह सकते हैं। आपके एन आई में ग्रोथ है लगभग दस से तेरह परसेंट का, लेकिन जो प्रोविजंस है वो ज़रूर कम हुए हैं, तो ऑफकोर्स स्टॉक पे ज़रूर ध्यान रखिएगा। T C P L packaging, packaging stocks focus में है, अच्छे आंकड़े आए हैं, तैंतीस परसेंट के ऊपर दोनों आपके आय और मुनाफा में ग्रोथ देखने मिला है। वर्लपूल में लेकिन जो है थोड़े कमज़ोर नतीजे देखने मिले हैं और इस पे जो है इनकी इंडस्ट्रियल डिमांड जो है सेगमेंट यहाँ पे इम्पैक्ट देखने मिली है। नालको जो मेटल स्टॉक्स है वो इस बार भी अच्छा परफॉर्मेंस जो है क्वार्टरली वाइज जो है रेवेन्यू वाइज उसमें देखने मिल रही है। आय में लगभग पचास परसेंट से ज़्यादा का ग्रोथ देखने मिला है और अगर मार्जिन्स की बात करें तो यहाँ पे लगभग चार सौ बेसिस पॉइंट्स का मार्जिन इंप्रूवमेंट भी देखने मिला है। जी एम फॉडलर के मिले जुले नतीजे आए हैं। हाँ, आप कह सकते हैं कि आय में बावन परसेंट का ग्रोथ देखने मिला है, लेकिन जो आपके जो पैट है वो लगभग सपाट का ग्रोथ है। प्राज इंडस्ट्रीज़ के भी मिले जुले नतीजे आए हैं, टॉप लाइन ग्रोथ अच्छे आए हैं शुगर स्टॉक्स के, हालांकि जो इनपुट रॉ मटेरियल कॉस्ट की बढ़ोतरी के कारण जो है बॉटम लाइन नंबर्स पे इम्पैक्ट देखने मिला है। और वीमार्ट रिटेल यहाँ पे बहुत स्ट्रॉन्ग सेट ऑफ नंबर्स देखने मिले हैं, यहाँ पे रेवेन्यू लगभग तीस परसेंट का ग्रोथ देखने मिला है और ऑपरेशनल नंबर्स जो हैं एनालिस्ट एस्टिमेट्स को बीट किए हैं, तो वीमार्ट पे भी फोकस रखिएगा। टोरेंट फार्मा के मिले जुले नतीजे आए हैं, लेकिन लार्जली कह सकते हैं इनलाइन है एक्सपेक्टेशंस के और मार्जिन्स में लेकिन थोड़ी दबाव ज़रूर देखने मिली है, तीन सौ बेसिस पॉइंट्स का ईयर ऑन ईयर बेसिस पे मार्जिन पे दबाव देखने मिला है। एस एच केलकर जो है इस, इस स्टॉक है आपका हाई बीटा स्टॉक है स्मॉल कैप स्पेस से, यहाँ पे आय में तेरह परसेंट का ग्रोथ देखने मिला है, हालांकि बॉटम लाइन नंबर्स में जो है दर्द ज़्यादा दिखा है। और असाई इंडिया ग्लास यहाँ पे भी बहुत स्ट्रॉन्ग सेट ऑफ नंबर्स देखने मिले और एक एक्विजिशन भी छोटी अनाउंस हुई है, तो यहाँ पे जो पैट है यहाँ पे पचास परसेंट से ज़्यादा का ग्रोथ देखने मिला है, तो ये स्टॉक पे भी आप ज़रूर नज़र बना के रखिएगा।
हम्म तो ढेर सारे नंबर्स हैं, देखिए लिस्ट काफ़ी लंबी है। बड़े नतीजों में BPCL, Apollo, Indigo, Coal India के भी नतीजे आए हैं और इसके अलावा कैश सेगमेंट से भी लिस्ट काफ़ी लंबी है। एक एक करके हम बाद में उसका टेक्निकल एनालिसिस भी करेंगे कि यहाँ पर क्या करना चाहिए। लेकिन आज खबरों वाले शेयर्स भी काफ़ी सारे हैं। शरद, क्या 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 खबर आई है कल बाजार बंद होने के बाद और ट्रिगर्स कौन कौन से हैं?
तो बेसिकली सबसे पहले वोडाफोन आइडिया फोकस में रहेगा। यहाँ पे सेबी ने अलाउ कर दिया कि जो भारत की गवर्नमेंट है वो अब एग्जेम्प्ट कर देंगे उनकी नई ओपन ऑफर जो वोडाफोन आइडिया खोलेंगे उसके ऊपर। अब जो है कंपनी जो है लगभग 33 परसेंट से ज़्यादा स्टेक जो है कन्वर्ट करने वाली है ड्यूज़ को वो इक्विटी में कंपनी के, तो तो ये जो है ओपन ऑफर ट्रिगर होता है, तो ये गवर्नमेंट की मंजूरी या छूट मिल गई है। दूसरा स्टॉक एनएचपीसी रहेगा फोकस में। वित्त साल 2023 के लिए जो है डेट रेजिंग प्लान में लगभग 6300 करोड़ का आंकड़ा जो है कंपनी ने अप्रूव किया है। जीएमएम फॉडलर में ऑफकोर्स नतीजे तो आए थे मिक्स सेट ऑफ नंबर्स, लेकिन इंपॉर्टेंट है कि बोनस इशू हुई है। अगर आप एक शेयर होल्ड करते तो आपको दो शेयर्स के बोनस मिलने वाले हैं। टोरेंट फार्मा में भी बोनस का अनाउंसमेंट हुआ है, वन इस टू वन का रेशियो का अनाउंसमेंट है और एक अप्रूवल लेना चाहते हैं बोर्ड जो लगभग 5000 करोड़ जो है जो शेयर सेल के ऊपर इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स आ रही है। फाइनल डिविडेंड भी लगभग तेईस रुपये प्रति शेयर दिया गया है और कंपनी ने एक और इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट किया कि जो यूएस के लिक्विड फैसिलिटी ऑपरेशन है वो अब वो डिसकंटिन्यू करेंगे। और उसके अलावा पेपर स्टॉक्स फोकस में रहेगा। जेके पेपर ले लीजिए, ओरिएंट पेपर ले लीजिए, आंध्रा पेपर ले लीजिए, क्योंकि जो एक्सपोर्ट्स के जो आंकड़े आए हैं इप्मा जो इनकी बॉडी है वहाँ पे देख सकते हैं लगभग 80 परसेंट जो है एक्सपोर्ट्स में, पेपर एक्सपोर्ट्स में ग्रोथ देखने मिला है और ऑल टाइम हाई सबसे ज़्यादा एक्सपोर्ट्स के आंकड़े देखने मिले लगभग बीस हज़ार करोड़ के। तो पेपर स्टॉक्स जो है आज दिन के ट्रेड में फोकस में रहेगा।
हम्म पेपर स्टॉक्स फोकस में रहेंगे। काफ़ी सारी कंपनियों ने बोनस शेयर भी अनाउंस किए, तो इन तमाम खबरों पर आज दिन भर हमारी नजर रहेगी। धन्यवाद आप शरद ये सारी जानकारी देने के लिए।